हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे SARCOTUBULAR SYSTEM। SARCOTUBULAR SYSTEM is a system made up of sarcoplasmic reticulum and the T tubules. Muscles में मायोफाइब्रिल्स कुछ फिलामेंटस स्ट्रक्चर से कवर्ड रहते हैं जिनको हम बोलते हैं SARCOTUBULAR SYSTEM। इस कट सेक्शन में ये दिखा रहे हैं मायोफाइब्रिल्स। ये मायोफाइब्रिल्स हैं, ये आई बैंड है, ये ए बैंड है, आई बैंड है, जो कि हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया। ये ए बैंड और आई बैंड अल्टरनेट बैंड होते हैं इन दी मायोफाइब्रिल्स। अब इसमें ये है आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। आप, अ, ये मसल फाइबर की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है उसको हम एक अलग नाम देते हैं जिसका नाम है सार्कोलेमा। मसल के लिए सार्को वर्ड बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। जैसे मसल की जो, अ, मसल भी एक सेल है, मसल फाइबर, उसकी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसको हम कहते हैं सार्कोलेमा। उसके अंदर जो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम वर्ड हम यूज़ करते हैं, उसकी जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है उसका नाम होता है सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और उसके जो स-, मसल फाइबर है उसके अंदर जो साइटोप्लाज्म होता है उसको हम कहते हैं sarcoplasm. So sarco word is use for the muscle. अब ये जो मसल की जो मेम्ब्रेन है सार्कोलेमा, ये सार्कोलेमा अंदर की तरफ एक्सटेंशन बनाती है मसल फाइबर के इनसाइड। जैसे मस-, मायोफाइब्रिल्स जा रहे हैं तो आप ये समझ सकते हो कि एक तरह से जैसे ये ऊपर बाहर, आ, आपकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है या सार्कोलेमा है, तो ये सार्कोलेमा अंदर की तरफ थोड़ी सी अंदर की तरफ इन्वेजिनेट कर जाती है मसल फाइबर्स के अंदर और ये टी ट्यूब्यूल्स बनाती है। तो ये जो टी ट्यूब्यूल्स हैं, ये आप देखो यहाँ पे ये सार्कोलेमा है पूरी, इस तरीके से मैंने आधा सेक्शन सार्कोलेमा का दिखाया। वैसे ये सार्कोलेमा पूरी तरह से इसको कवर किए हुए मसल फाइबर को, तो हमने आधा पार्ट थोड़ा सा दिखाया है और ये इनके एक्सटेंशन है टी ट्यूब्यूल्स। तो एक तरह से T tubules are extension of sarcolemma, यानी plasma membrane of the muscle fibre. और टी नाम क्यों है? क्योंकि ये है आपके ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल्स। ये एक्चुअली हमने इस तरीके से डायग्राम को दिखा दिया है, पर मसल्स जो भी होती है, मसल ऐसे रहती है, तो मसल फाइबर्स हैं, मसल फाइबर्स में ये सार्को जो टी ट्यूब्यूल्स हैं ये इस तरीके से ट्रांसवर्सली आ रही है, इसलिए इनका नाम है ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल्स। ओके, अब इनके बीच बीच में जो यहाँ पर ये आपकी सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो एक नेटवर्क टाइप का स्ट्रक्चर होता है। इसमें म-, स्केलेटल मसल फाइबर में सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम बहुत ही वेल डेवलप्ड होती है and it is a source of calcium. Calcium बहुत इंपॉर्टेंट है स्केलेटल मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए, क्योंकि कैल्शियम बाइंड करता है ट्रोपोनिन का जो यूनिट है ट्रोपोनिन सी से, C for calcium, C for C. तो ट्रोपोनिन सी से बाइंड करता है और तब वहाँ पर ट्रोपोनिन एंड ट्रोपोमायोसिन में कॉन्फॉर्मेशनल चेंजेस होते हैं। कॉन्फॉर्मेशनल चेंज का मतलब होता है जो इसका स्ट्रक्चर स्पेस में होता है उसमें क्या चेंज होता है, तो उसमें <coughs> सॉरी, तो उसमें कॉन्फॉर्मेशनल चेंजेस होते हैं और एक्टिन पर जो मायोसिन बाइंडिंग साइट्स हैं वो ओपन हो जाती हैं, जिससे कि वहाँ पर एक्टिन मायोसिन का आपस में रिलेशन हो जाता है, यानी वहाँ पर क्रॉस ब्रिजेस बन जाते हैं। इसको हम बोलते हैं क्रॉस ब्रिज फॉर्मेशन। तो क्रॉस ब्रिजेस बन जाते हैं एक्टिन एंड मायोसिन के और उनकी वजह से मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है। तो ये बेसिकली हमारी मसल कॉन्ट्रैक्शन की मैकेनिज्म है and for this mechanism calcium is the initiating factor, यानी कि शुरुआत जो होगी वो कैल्शियम रिलीज होने से होगी। कैल्शियम कहाँ से रिलीज होगा? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से। ये बहुत ही एक्सटेंसिव होती है। अब ये क्या करती है, जब ये एंड है जो बिटवीन ए बैंड, ये ए बैंड है इतना, ए बैंड और I band के बीच में, यानी ए बैंड I band का जो बीच में इंटरेक्शन है उस लाइन पे ये क्या करती हैं कि ये जो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ये थोड़ा ट्यूबुलर टाइप की स्ट्रक्चर बना लेती है, ट्यूब्यूल्स टाइप से, जिनको हम बोलते हैं टर्मिनल सिस्टर्नी। टर्मिनल माने होता है एंड होना। तो जैसे पूरा नेटवर्क फैला हुआ है, इसका एक एंड इधर हो गया, एक एंड इधर हो गया, तो वहाँ पर ये टर्मिनल सिस्टर्नी कहला रही है और ट्यूबुलर स्ट्रक्चर बना रही है। तो आप यहाँ देखो कि ए बैंड और I band, ये ए है, ये I band है, फिर ए बैंड होगा, फिर I band होगा। ए और I band के जहाँ पे जंक्शन है उस पे एक ट्रायड स्ट्रक्चर बन जाती है। तीन चीजें होती हैं जिसमें एक टी ट्यूब्यूल होती है और दो सिस्टर्नी होती है, एक इधर की सिस्टर्नी, एक इधर की सिस्टर्नी, जिसी को हम बोलते हैं SARCOTUBULAR SYSTEM. तो यानी SARCOTUBULAR SYSTEM में एक आपकी टी ट्यूब्यूल है, एक टी ट्यूब्यूल है और दो आपकी टर्मिनल सिस्टर्नी है। Okay, so this triad of having the T tubules and two cisternae is making the SARCOTUBULAR SYSTEM. That is very important. अब जो ये टर्मिनल सिस्टर्नी है, इनका काम होता है कैल्शियम को रिलीज करना, क्योंकि ये सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम का ही पार्ट है। लेकिन जो टी ट्यूब्यूल है वो कहाँ का पार्ट है? वो एक्सटेंशन ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, यानी कि जो सार्कोलेमा होती है, सार्कोलेमा या प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, उसी का एक्सटेंशन है। तो जो इसके अंदर फ्लूइड होता है वो होता है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड, क्योंकि सेल की मेम्ब्रेन है। अब सेल की मेम्ब्रेन ही ऐसे, सेल की मेम्ब्रेन थी, सेल की मेम्ब्रेन इन्वेजिनेट कर गई ऐसे, सेल की मेम्ब्रेन थी, सेल की मेम्ब्रेन इन्वेजिनेट कर गई ऐसे और टी ट्यूब्यूल्स बना दिया। तो सेल से बाहर क्या है? Extra cellular fluid.
सेल के अंदर एक इंट्रासेलुलर फ्लूइड, इंट्रासेलुलर फ्लूइड कौन है यहाँ पे? सार्कोप्लाज्म जो यहाँ पे अंदर होगा। बाहर की तरफ जो एक्स्ट्रासेलुलर फ्लूइड है वो इस टी ट्यूब्यूल में होता है यहाँ पे। और इस टी ट्यूब्यूल का काम क्या होता है, हम जानते हैं कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे एक रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल होता है, रेस्टिंग कंडीशन में जो चार्ज होता है, जब कोई स्टिमुलस आएगा तो वो चार्ज एक्शन पोटेंशियल में कन्वर्ट होता है। तो ये एक्शन पोटेंशियल मेम्ब्रेन पे फैल रहा है और ये टी ट्यूब्यूल की हेल्प से ये एक्शन पोटेंशियल मसल्स के अंदर की तरफ जाता है, यानी inside of the muscle fibres ये आपका एक्शन पोटेंशियल को कैरी करने का काम करते हैं। So this is important that sarcoplasmic tubular में जो टी ट्यूब्यूल है उसका काम है एक्शन पोटेंशियल को पहुंचाना, कहाँ पे? इनसाइड दी मसल फाइबर्स। और टर्मिनल सिस्टर्नी का क्या काम है? कैल्शियम रिलीज करना। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये ध्यान रखनी है। अब इसको हमने जो ट्रायड बनाया हुआ है, इस ट्रायड को उठा के हमने यहाँ पे अलग से बना लिया। इस ट्रायड में क्या चीज है? ये तो है टी ट्यूब्यूल बीच वाली, ये जो टी ट्यूब्यूल थी वो यहाँ दिखा दी। ये टर्मिनल ये जो है आपका सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम है और उसका एंड पार्ट क्या है? टर्मिनल सिस्टर्नी। ये दो हमने टर्मिनल सिस्टर्नी दिखाई है। तो इन में क्या होता है, यहाँ पर रिसेप्टर होते हैं। जो टी ट्यूब्यूल है इस पर रिसेप्टर होते हैं जिनका नाम होता है डाईहाइड्रोपायरिडीन रिसेप्टर। डाईहाइड्रोपायरिडीन रिसेप्टर, क्यों उनका नाम डाईहाइड्रोपायरिडीन है? क्योंकि ये एक ड्रग डाईहाइड्रोपायरिडीन से ब्लॉक हो जाते हैं। तो जब यहाँ पर एक्शन पोटेंशियल आएगा, एक्शन पोटेंशियल कैसे आएगा? जो माइनस चार्ज था वो प्लस में कन्वर्ट होता है इस तरीके से। जो पहले माइनस चार्ज था, मतलब अंदर की तरफ, सेल के अंदर की तरफ देखेंगे तो ये अंदर की तरफ है, तो जो चार्ज हो रहा है बाहर माइनस प्लस, जो एक्शन पोटेंशियल डेवलप होता है वो एक्शन पोटेंशियल इसमें कैरी करता है अंदर तक। और ये डाईहाइड्रोपायरिडीन रिसेप्टर्स, इनमें कॉन्फॉर्मेशनल चेंजेस हो जाते हैं। जब इनमें कॉन्फॉर्मेशनल चेंजेस हो जाते हैं तो इन्हीं के नियर बाई है टर्मिनल सिस्टर्नी, ये दोनों है टर्मिनल सिस्टर्नी। ओके, इन दोनों टर्मिनल सिस्टर्नी पे दूसरा रिसेप्टर होता है जिसका नाम है राइनोडीन रिसेप्टर। ओके, तो एक तो है डाईहाइड्रो, फिर पायरोडीन है, हाँ, इसमें भी डीन है लेकिन ये कौन सा डीन है? राइनोडीन है, ऐसे आप याद करेंगे। तो यहाँ पे क्या होता है, राइनोडीन रिसेप्टर्स होते हैं, इनमें भी कॉन्फॉर्मेशनल चेंज होते हैं। जब इन राइनोडीन रिसेप्टर में कॉन्फॉर्मेशनल चेंज होते हैं तो वहां पे क्या होता है, बेसिकली ये कैल्शियम चैनल्स हैं, और ये कैल्शियम चैनल्स हैं एक्चुअली में, और ये कैल्शियम, इनसे कैल्शियम रिलीज होता है। तो कहाँ रिलीज होगा कैल्शियम? जो है आपका यहाँ बाहर सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में कैल्शियम बढ़ जाएगा। ओके, और ये कैल्शियम ट्रोपोनिन सी से बाइंड होके मसल का कॉन्ट्रैक्शन कराएगा। फाइन, तो यानी मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए क्या मैकेनिज्म हुई? मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए मैकेनिज्म हुई कि stimulus causing action potential on sarcolemma यानी जो बाहर आ रहा था, फिर सार्कोलेमा पे आके कहाँ गया ये? इट स्प्रेड टू इनसाइड, यानी inner side of the myofibrils with the help of, with the help of T tubules, by the help of T tubules. And then what are the receptor? Dihydropyridine receptor are stimulated. Those dihydropyridine receptor has a conformational change and they cause the conformational change in ryanodine receptors. कहाँ पर है ryanodine receptors? देखो ये तो है टी ट्यूब्यूल्स पे डाइहाइड्रोपायरिडीन रिसेप्टर, राइनोडीन रिसेप्टर कहाँ है? टर्मिनल सिस्टर्नी पे। टर्मिनल सिस्टर्नी किसका पार्ट है? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम का। तो यहाँ से क्या रिलीज होगा? कैल्शियम। और कैल्शियम रिलीज होगा तो फाइनली क्रॉस ब्रिजेस बन के ये कॉन्ट्रैक्शन कराएगा। Fine. So this is the mechanism of sarco, this SARCOTUBULAR SYSTEM helping in the muscle contraction. अब क्या होता है जब एक्टिन मायोसिन ने कॉन्ट्रैक्शन किया आपस में, मसल पुल हुई, कॉन्ट्रैक्शन हुआ, फिर क्या होता है आफ्टर सम टाइम ये कैल्शियम यहाँ पर जो ये टर्मिनल सिस्टर्नी है, ये सार्कोप्लाज्मिक बेसिकली इसके जो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम पार्ट है, यहाँ पर एक होता है सरका। सरका क्या है? It is ATPase, it is a sarcoplasmic endoplasmic reticulum calcium ATPase. ये क्या करते हैं, जो कैल्शियम है, ये कैल्शियम जो यहाँ पड़ा हुआ है, ये इस कैल्शियम को सिक्वेस्टर कर लेगा, यानी अंदर ले जाएगा इस कैल्शियम को। किसके अंदर? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से आया था, वहीं वापस पहुँचा दिया इसने ये। तो ये एक कैल्शियम एटीपीएज है। अब कैल्शियम वापस गया तो यहाँ पर कैल्शियम कम रह गया, यहाँ कैल्शियम कम रहा तो जो मसल कॉन्ट्रैक्शन हो रहा था वापस रिलैक्सेशन हो जाएगा। So you have, this is the function of SARCOTUBULAR SYSTEM के क्या-क्या फंक्शन हुए? एक तो हुआ एक्शन पोटेंशियल का spread from outside to inside, inner side of the deeper side of the myofibrils. दूसरा क्या हुआ? Release of calcium from the sarcoplasmic reticulum and take part in the contraction. तीसरा क्या हुआ? There is a SERCA, so that ये, uh, calcium goes back and it is helpful for relaxation process also. Okay, अच्छा, इसके अलावा एक यहाँ पर प्रोटीन होती है कैलसिक्वेस्ट्रिन प्रोटीन। कैलसिक्वेस्ट्रिन प्रोटीन ये इंपॉर्टेंट प्रोटीन है, ये भी टी ट्यूब्यूल्स में या सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो पूरा होता है सब में होती है पूरे वहाँ पे, और इसका काम होता है कैल्शियम को बाइंड करके रखना। So it is a calcium binding protein. ये इंश्योर करती है कि सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर कैल्शियम एक अबंडेंट अमाउंट में हो, ये उसको कैल्शियम को कई सारे को बाइंड करके रखती है। सो कैल्सिक्वेस्ट्रिन क्या है? कैल्शियम बाइंडिंग प्रोटीन है। सो SARCOTUBULAR SYSTEM पे एक शॉर्ट नोट भी आता है and it's a very important topic for MCQ purpose also. So students, thank you so much.